आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं हूं आपके साथ असलम अब्बास। Bihar में एनडीए की सरकार बनने के बाद अब Bihar सरकार ने नए मंत्रियों को आवास आवंटित कर दिया है, जिसके तहत Bihar के दो डिप्टी सीएम samrat choudhary और vijay kumar sinha को भी अब नया बंगला मिल गया है, यानी सरकारी पता अब ठिकाना नए जगह पर होगा। बात अगर डिप्टी सीएम samrat choudhary की करें तो उनको पांच देश रत्न मार्ग वाला बंगला मिला है, जहां मौजूदा समय में डिप्टी सीएम रहे Tejashwiyadav को आवंटित था। Tejashwiyadav फिलहाल वहां रह भी रहे हैं, लेकिन अब से वहां samrat choudhary नजर आएंगे। तो दूसरी तरफ Tej Pratap यादव का बंगला जो स्ट्रैंड रोड में है, Tej Pratap यादव वाला बंगला दूसरे डिप्टी सीएम यानी कि vijay kumar sinha को आवंटित किया गया है। तो आप समझ लीजिए, एक Tejashwiyadav का बंगला जहां पहले रहते थे वो अब samrat choudhary को मिल गया है, तो दूसरी तरफ Tej Pratap यादव जहां रहते थे उस बंगले को अब vijay kumar sinha के नाम से आवंटित कर दिया गया है। तो समझिए, सरकार बदलने के बाद जिस तरीके से महागठबंधन की सरकार चल रही थी, अब एनडीए की सरकार में जो नए मंत्री बने उनको पूरी तरीके से बंगला दे दिया गया है। लेकिन Tej Pratap और Tejashwiyadav के ठिकाने भी बदले हैं। सबसे बड़ा सवाल है, अब Tej Pratap यादव तो मंत्री नहीं रहे, अब पूर्व मंत्री के हैसियत से उन्हें नया बंगला आवंटित किया गया है। तो दूसरी तरफ नेता प्रतिपक्ष Tejashwiyadav को के नेता प्रतिपक्ष के हैसियत से बंगला दिया गया है। इसके अलावा कई मंत्री हैं जिनको गर्दनीबाग के डुप्लेक्स बंगला आवंटित किया गया है। इसके अलावा मंत्री और भी हैं जिनको वीरचंद पटेल मार्ग, बेली रोड, पोलो रोड, इसके अलावा जो है नए बंगलों में भी उन्हें जगह दी गई है। हालांकि जदयू कोटे से जो पुराने मंत्री थे, एनडीए सरकार में फिर से उन्हें मंत्री बनने का मौका मिला है। उस सबको पहले यानी कि जो पुरानी महागठबंधन की सरकार में आवास आवंटित था वहां वो बने हुए हैं। चाहे विजय चौधरी की बात हो, विजेंद्र यादव की बात हो या अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री जमा खान की बात हो, ये सब लोग अपने पुराने बंगले में हैं। लेकिन नया जो बंगला आवंटित हुआ वो सबसे बड़ा है Tejashwiyadav और Tej Pratap को लेकर। जिस तरीके से Bihar में दो डिप्टी सीएम भाजपा के, एक samrat choudhary और एक vijay sinha, तो Tejashwiyadav का बंगला samrat choudhary को दे दिया गया है, तो Tej Pratap यादव का बंगला vijay kumar sinha को दे दिया गया है। Bihar भवन निर्माण विभाग ने सभी मंत्रियों को आवास आवंटित किया है। अब नए मंत्री यहां आपको नजर आएंगे। इसके अलावा मुकेश सहनी को लेकर भी Bihar में बहुत कुछ चर्चाएं हो रही थी, तो मुकेश सहनी यानी कि मल्लाह वोट को लेकर भी कैबिनेट में शामिल किए गए हरि सहनी को गर्दनी बाग का 12 बाई 20 बंगला अलॉट किया गया है। यानी कि अब हरि सहनी गर्दनी बाग में नजर आएंगे, वहीं से सरकार चलाएंगे, वहीं से जनता की आम आवाम की समस्याओं को भी सुनेंगे। तो फिलहाल आपको ये लिस्ट मैंने दिखाया है, आपने देखा भी है सभी मंत्रियों को किस तरीके से नया आवास दिया गया है। आप अपनी राय क्या रखते हैं, खास करके Tej Pratap यादव और Tejashwi यादव के बंगले को लेकर, हमें कमेंट के रूप में ज़रूर बताइएगा। खास करके एक सूचना और खबर ज़रूर अपडेट आपको हम कराते चलेंगे। पांच देश रत्न मार्ग जो अपने शुरुआती समय से जिस तरीके से वो रिनोवेट हुआ है, पुनर्निर्माण उसका किया गया था, उसके बाद से जितने भी डिप्टी सीएम वहां पहुंचे हैं, पाँच साल अभी तक किसी का टर्म भी पूरा नहीं हुआ है। और जो चुनावी व्यवस्थाएं हैं, प्रणाली, उसके हिसाब से samrat choudhary भी 2025 में अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो बंगला छोड़ना पड़ सकता है, क्योंकि 2025 में विधानसभा का चुनाव है। इससे पहले Tejashwi यादव वहां दो बार रह चुके हैं, तारकिशोर प्रसाद, सुशील कुमार मोदी भी वहां रह चुके हैं। किन्हीं डिप्टी सीएमओ को पाँच साल वहां रहने का नसीब नहीं हुआ है। आप अपनी भी राय हमें ज़रूर बताइएगा। तब तक के लिए बहुत बहुत आपका शुक्रिया।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक जरूर करें।